हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं बोलिंजर बैंड के बारे में कि बोलिंजर बैंड क्या होता है या किस तरीके से काम करता है और किस तरीके से इसका इस्तेमाल करके आप अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल सकते हैं। तो यही चीज़ आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं इसके सेटअप के बारे में कि इसका सेटअप आपको कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको वन डे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको वन मिनट, फाइव मिनट, फिफ्टीन मिनट और बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। आपको यहाँ पे वन डे सेलेक्ट करना है, यानी कि जो ये एक कैंडल बन रही है ये वन डे की बन रही है। जितनी भी एक कैंडल बन रही है ये वन डे की रिप्रेजेंट कर रही है कि एक दिन के अंदर मार्केट कितना ऊपर गया है, कितना नीचे गया है। यहाँ पे जो पीरियड है ये आपको ट्वेंटी सेलेक्ट करना है और फील्ड यहाँ पे इस सेटिंग को ध्यान से समझना, क्योंकि थोड़ा सा भी गलत मत करना, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि इससे आपको क्या बेनिफिट मिलते हैं। फील्ड आपको क्लोज सेलेक्ट करना है और यहाँ पे जो स्टैंडर्ड डेविएशन है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको टू सेलेक्ट करना है। टू क्यों सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। आप अगर वन सेलेक्ट करेंगे तो जो ये लाइन आपको दिखाई दे रही है ये यहाँ से चली जाएगी या फिर ये वाली ऊपर वाली यहाँ से चली जाएगी। तो अगर ये ऊपरले वाली लाइन यहाँ से जा रही है तो ये ट्रेड जो है ये निकल चुकी है यहाँ से, तो आपको यानी कि आप अच्छे रिजल्ट नहीं ले सकते। और अगर आप यहाँ पे थ्री सिलेक्ट करते हैं तो जो ये वाली लाइन है ये वाली लाइन यहाँ से जाएगी, तो यानी कि ये इससे बाहर हो गया। आपको पता नहीं चलने का कि कब ये इससे टच किया, कब हमें मतलब सेल का पोजीशन मिली। और जो ये निचले वाली लाइन है ये वाली यहाँ से चली जाएगी, यहाँ से आपको पता नहीं चलने का कि जब ये इस पे टच करेगा कि कब बाई की पोजीशन, यानी कि अच्छे सिग्नल नहीं मिल पाने के। तो इसलिए आपको यहाँ पे टू सिलेक्ट करना है। और यहाँ पे मूविंग एवरेज टाइप की बात करें तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक्सपोनेंशियल और सिंपल, और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं पर लेकिन ज़्यादातर ये डिफॉल्ट लेता है सिंपल। लेकिन आपको अच्छे और एक्यूरेट और ज़्यादा एक्यूरेसी पाने के लिए यहाँ पे एक्सपोनेंशियल सेलेक्ट करना है, उससे आपको थोड़े से अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। बाकी यही मेन सेटिंग थी जो आपको करनी है। यहाँ से आप कलर सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी मन मर्जी के अनुसार, जो भी आप चाहे, पर लेकिन मैंने कोई भी कलर सेलेक्ट नहीं किया क्योंकि इतनी अच्छी खासी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने आप या आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये तो बोलिंजर बैंड है, ये बोलिंजर बैंड है, यहाँ पे एमएसीडी है और यहाँ पे आरएसआई है।
तो अगर आप ध्यान से समझेंगे तो यहाँ पे मैंने तीनों को लगाया हुआ है, आप अकेले एक से रिजल्ट नहीं पा सकते। तो इस वीडियो में मैं आपको बोलिंजर बैंड के बारे में समझाने वाला हूँ। अगर आप एम ए सी डी के बारे में जानना चाहते हैं या फिर आर एस आई के बारे में जानना चाहते हैं तो इनके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, वहां से जाके आप इनसे रिलेटेड वीडियो देख सकते हैं और इन्हें समझ सकते हैं। क्योंकि ये तीनों बैंड, तीनों इंडिकेटर जब एक साथ लगेंगे तभी आपको अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। किसी एक पर्टिकुलर इंडिकेटर से आप अच्छे रिजल्ट नहीं ले सकते। तो ये जो तीनों इंडिकेटर है ये तीनों एक साथ इस्तेमाल करने हैं, तो इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि आप बाकी दो की वीडियो भी देख ही लीजिए। तो अब आप सोच रहे होंगे कि बोलिंजर बैंड करता क्या है। तो पहले मैं आपको समझा देता हूँ। ऊपरले वाली लाइन को अपर बैंड बोलते हैं और बीच वाली लाइन को मिडिल बैंड बोलते हैं और सबसे निचले वाली लाइन को लोअर बैंड बोलते हैं। ये तीनों लाइन के बारे में पता लग गया आपको। ये बीच में कैंडल बनी हुई है जो यानी कि वन डे को दिखा रहे हैं, पूरी एक कैंडल कि एक दिन के अंदर इसने बुलिश ट्रेंड दिखाया या फिर बियरिश ट्रेंड दिखाया। आपको ग्रीन और रेड कैंडल के बारे में डेफिनेटली पता होगा, ये बहुत ही ज़्यादा बेसिक है। तो ये मैं फिर कभी जो ऊपरले वाली लाइन है और नीचले वाली लाइन है ये स्टैंडर्ड डेविएशन को बताती है। अगर आप स्टैंडर्ड डेविएशन के बारे में जानते हो, जानना चाहते हो तो इससे रिलेटेड मैं आपको अलग से एक वीडियो प्रोवाइड करूंगा जहां पे मैं आपको डिटेल में डिस्कस करूंगा स्टैंडर्ड डेविएशन होता क्या है। फिलहाल आप यही समझिए कि बॉलिंग, क्योंकि हम यहाँ पे बोलिंजर बैंड के बारे में डिस्कस कर रहे हैं और इतनी डिटेलिंग में जाएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो यहाँ पे जो ऊपरले वाली लाइन है और ये नीचले वाली लाइन है, ये स्टैंडर्ड डेविएशन को दिखा रही है। और अगर बीच वाली लाइन की बात करें तो ये सिंपल मूविंग एवरेज को बता रही है, जो ये बीच वाली लाइन है। तो ये आपको पता लग गया पूरा कि अपर बैंड कौन सा है, middle band, lower band, standard deviation को कौन सी लाइन रिप्रेजेंट कर रही है और सिंपल मूविंग एवरेज को कौन सी लाइन रिप्रेजेंट कर रही है। अब हम इसमें आगे बढ़ते हैं। इसकी सेटिंग तो आपको पता लग गया। अब जो ये निचले वाली लाइन है इसका मतलब क्या है, ये सपोर्ट को दिखा रही है कि यहाँ पे जैसे आपने स्टॉक को देखा होगा, मान लेते हैं ये दो लाइन है, जब मैं आपको पाइवट पॉइंट के बारे में समझाऊंगा तो वहां से आपको इजीली पता लग जाएगा कि स्टॉक कहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, कहाँ पे रेजिस्टेंस है। अगर स्टॉक ऐसे ऊपर नीचे जा रहा है तो यहाँ पे ये सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है और यहाँ पे रेजिस्टेंस पे वो करके नीचे आ रहा है। तो ये पाइवट पॉइंट से आपको जल्दी समझ में आएगा, उस पर भी उसकी भी वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। पर लेकिन फिलहाल आप यहाँ पे ये समझिए कि ये देखो यहाँ पे टच करके वापस जा रहे हैं, सपोर्ट ले रहे हैं, ये मतलब बाहर आ गया, अ, मतलब हो जाता है ये कभी-कभी हर बार सी, पर लेकिन ये जल्द ही नेक्स्ट कैंडल में अंदर भी चला जाएगा, ये उसी कैंडल में अंदर चला जाएगा। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे सपोर्ट लेके ऊपर जा रहे हैं।
तो ठीक वैसे ही अगर नीचले वाली लाइन सपोर्ट बता रही है तो ऊपरले वाली लाइन रेजिस्टेंस बताएगी, रजिस्ट करेगी। जैसे कि आप यहाँ पे देखो, ये यहाँ पे टच करके फिर वापस आया, यहाँ पे टच करके नीचे आया, यहाँ पे टच करके नीचे आया, फिर यहाँ से नीचे आ गया, फिर यहाँ पे टच करके नीचे आया, यहाँ पे टच करके, यहाँ पे आप देखेंगे ये रजिस्ट कर रहा है। तो यानी कि आप सिंपल सा ये समझो, जो आपको नीचले वाली लाइन है वो आपको सपोर्ट बता रही है, जो ऊपरले वाली लाइन है वो रेजिस्टेंस बता रही है कि ये स्टॉक इससे ऊपर नहीं जा रहा और ये इससे नीचे नहीं जा रहा, कि यहाँ पे सपोर्ट लेके अब ऊपर जा सकता है। ऊपर कैसे जाएगा वो भी हम डिस्कस करेंगे कि कब जाएगा, सारी चीजें डिस्कस करेंगे। फिर आप ये देखिए, अगर नीचले वाली लाइन मैंने क्या बताया, सपोर्ट बता रही है, यानी कि ये बताती है कि स्टॉक ओवर सोल्ड हो चुका है, अब हमें बाई कर लेना चाहिए। यानी कि जैसे टच करता रहा है, गिरते जा रहा है, नीचे जा रहा है, तो अगर हम यहाँ पोजीशन से बाई करेंगे और हमें पता कैसे चलेगा कि यहीं से बाई करना है या फिर यहाँ से बाई करना है, वो भी मैं आपको अभी बताऊंगा। तो यहाँ से ऊपर गया तो हम यहाँ पे इतना प्रॉफिट ले सकते हैं। तो यानी कि निचले वाली लाइन एक तो सपोर्ट बताएगी, ऊपर से ये बताएगी कि स्टॉक ओवरसोल्ड हो चुका, अब हमें बाई कर लेना चाहिए। ठीक इसी प्रकार ऊपरले वाली लाइन ओवरबोट बताएगी कि अब स्टॉक ओवरबोट हो चुका, हमें सेल कर लेना चाहिए। और सेल कहाँ पे करें कि यहाँ पे टच कर दे, यहाँ पे कर दे या फिर यहाँ पे करे, वो भी मैं आपको अभी आगे आने वाली वीडियो में समझाऊंगा, सारी चीजें डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे क्या होता है, जो बोलिंजर बैंड होता है इसके बारे में अधिकतर लोग ये कहते हैं कि जब ये निचले वाली लाइन को टच कर दे तो इसका मतलब हमें बाई कर लेना चाहिए। पर लेकिन आप यहाँ पे ध्यान से समझो, इसने यहाँ पे निचले वाली लाइन को टच करा, अगर हम यहाँ से बाई करते तो ये तो यहाँ पे जाके नीचे ही गिरता चला आया, तो हमारा लॉस में रहते हैं हम और काफ़ी लॉस में रहते हैं। तो हमें सही सिग्नल का पता कैसे चलेगा? सही सिग्नल का पता चलेगा MACD से और RSI के इस्तेमाल से, क्योंकि RSI कब स्ट्रांग होगा कब वीक होगा उससे पता लगेगा। MACD क्या सिग्नल दे रही है, हमें बाई का सिग्नल दे रही है या फिर सेल का सिग्नल दे रही है, उससे पता चलेगा। जैसे कि आप यहाँ पे ध्यान से समझते हैं, ये इस पे नीचे टच हुआ तो इसने तो हमें बाई का सिग्नल दे दिया, क्योंकि अगर नीचले वाली लाइन पे टच करता है तो इसका मतलब बाई कर लेते हैं हम। पर लेकिन अगर हम यहाँ पे देखें तो MACD ने बाई का सिग्नल नहीं दिया, तो MACD ने हमें बाई का सिग्नल नहीं दिया। यहाँ पे अगर आप देखेंगे इसने यहाँ पे टच कर दिया और हमें बाई का सिग्नल दे दिया। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे MACD को अगर आप समझना चाहते हैं तो उसका लिंक वीडियो का नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप जाके समझ सकते हैं। तो यहाँ पे इसे कट करके नीचे ही जा रहा है, यानी कि अभी सेल का सिग्नल दे रहा है, तो यानी कि हम अभी बाई नहीं करने के, हम वेट करेंगे। तो ये नीचे गिरता आ रहा है, नीचे गिरता आ रहा है, तो गिरने दो, क्योंकि अभी इसने सेल का सिग्नल दिया ही नहीं। इसने सेल का, इसने बाई का सिग्नल यहाँ पे दिया है, यहाँ पे।
ठीक यहाँ पे, तो हम यहाँ से अगर बाई करेंगे या इस पोजीशन पे बाई करेंगे तो हम डेफिनेटली आने वाले एक, दो, तीन, चार या पाँच, छः दिन के अंदर अच्छा खासा प्रॉफिट ले सकते हैं। यहाँ से इतना प्रॉफिट ले सकते हैं या फिर इतना भी बुक कर सकते हैं, क्योंकि जब तक ये बाई के सिग्नल में रहेगा। तो इसने यहाँ पे सिग्नल दिया बाई का और ये आरएसआई भी दिखा रहा है कि यहाँ पे थोड़ा सा वीक हो गया, तो हम यहाँ से बाई कर सकते हैं। आप तीनों पैटर्न को देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये सेल का सिग्नल दे रहा है, ये भी सेल का सिग्नल दे रहा है और ये भी, ये बाई का सिग्नल दे रहा है यहाँ पे। तो यानी कि इसलिए हम यहाँ पे कोई छेड़खानी नहीं करने के। तो इस चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से समझो। हम एक ऊपर का पैटर्न भी ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे तो ये बाई के सिग्नल का हमें कैसे पता चलेगा कि अब जैसे यहाँ पे देखो, इसने ऊपर टच कर दिया यहाँ पे, ऐसे ये भी कह सकते हैं कि लगभग ऊपर टच कर दिया, इसने यहाँ पे ऊपर टच कर दिया। ऊपर टच करने का मतलब कि हमें सेल कर देना चाहिए, पर लेकिन यहाँ पे एम ए सी डी बाई का ऑप्शन दे रहा है तो हम सेल नहीं कर सकते, तो यानी कि हम इंतजार करेंगे कि सेल कहाँ पे करना है। और यहाँ पे ये भी सेल का सिग्नल दे रहा है क्योंकि ये ओवरबोट हो चुका, पर लेकिन एम ए सी डी अभी बाई का सिग्नल दे रहा है, ये सेल का सिग्नल नहीं दे रहा, तो हम इसलिए थोड़ा सा इंतजार करेंगे, इसे ऊपर जाने दो, ऊपर जाने दो, ये यहाँ तक गया, यहाँ पे इसने सेल का सिग्नल दिया, पर लेकिन उससे आगे ये ओवरलैप हो गया, तो यानी कि हमें सिग्नल प्रॉपर नहीं मिल रहे। जब भी सिग्नल आपको प्रॉपर नहीं मिलते तब ट्रेडिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है, ना तो हमें बाई करनी है ना सेल करनी है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस पोजीशन में लगभग ओवरलैप है कि मतलब ऊपर भी चल रहा है नीचे भी चल रहा है। तो यानी कि अगर हमारा तीनों में से एक भी अगर गलत सिग्नल दे रही है या प्रॉपर सिग्नल नहीं दे रही है तो हमें बिल्कुल भी छेड़खानी नहीं करनी है, हम डेफिनेटली लॉस में जाएंगे। दूसरा, मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ कि ट्रेंड के अकॉर्डिंग हमें चलना चाहिए। जैसे ये पर्टिकुलर स्टॉक चल रहा है ऊपर, अगर ऊपर का ट्रेंड है तो हमें बाई की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, क्योंकि अगर हमें देखो जैसे यहाँ पे ये ऊपर गया और यहाँ पे नीचे आके सेल, यहाँ पे सेल नहीं करना, सेल की कितनी भी अच्छी हमें अपॉर्चुनिटी मिल रही है लेकिन सेल नहीं करना, क्योंकि ये तुरंत ऊपर चला जाएगा और हमें लॉस हो जाएगा, क्योंकि ट्रेंड ऊपर का है। और अगर ट्रेंड नीचे का है, स्टॉक नीचे जा रहा है जैसे यहाँ पे, तो यहाँ पे हमें बार-बार सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढती है, ढूंढनी है। जैसे कि सेलिंग की अपॉर्चुनिटी मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ, ये एम ए सी डी के नज़दीक गया, ठीक है। यहाँ पे अगर आप वॉल्यूम को भी देखेंगे तो ग्रीन ग्रीन या ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी है। यहाँ पे ये भी हमारा थोड़ा सा मजबूत होता जा रहा है, यानी कि मजबूत होता जा रहा है। तो ट्रेंड कैसा था, ट्रेंड यहाँ पे डाउन ट्रेंड था, तो यहाँ पे थोड़ा सा सेल का सिग्नल मिल रहा है हमें। थोड़ा सा यहाँ पे भी आप एक तरीके से कह सकते हैं कि हम सेलिंग कर सकते हैं, क्योंकि इसके तुरंत बाद हमारी कौन सी आ गई, हमारी आ गई ये रेड, रेड कैंडल आ गई यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं वॉल्यूम में वॉल्यूम थोड़ा सा रेडिश दिखा रहा है, तो हम यहाँ से सेलिंग का एक तरीके से सिग्नल मिल रहा है, मतलब प्रॉपर सिग्नल नहीं मिला, लेकिन अगर आप इसे वन, वन डे पे सिलेक्ट कर रखा है, अगर आप इसे वन आवर पे जाएंगे या फिर थर्टी मिनट पे जाएंगे तो हमें प्रॉपर सेलिंग सिग्नल दिखाएगा। तो अभी मैं आपको वन डे के हिसाब से समझा रहा हूँ। तो यानी कि बस मैं इतना कहना चाहता हूँ, अगर डाउन ट्रेंड है तो सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढो, अगर अपवर्ड ट्रेंड है, जैसे यहाँ पे अपवर्ड ट्रेंड है थोड़ा सा, तो यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, यहाँ पे सेल बिल्कुल भी नहीं करना। जैसे इस पोजीशन पे जाके हमें रेड कैंडल दिखा रहा है, अगर हम यहाँ पे सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढने लगे कि अब तो ये नीचे गिरने वाला है, तो बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि एम ए सी डी हमें अभी कोई सिग्नल नहीं दिखा रहा है सेलिंग का, सिर्फ बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। तो अगर ये नीचे भी आ गया तो हम यहाँ से बाई करेंगे, चाहे हम इतना ही प्रॉफिट लें, इतना ही। तो हमेशा ध्यान रखना, ये चीज़ मैं आपको हर वीडियो में समझाता हूँ। तो मैं इसे थोड़ा सा एक बार समराइज कर देता हूँ। आपको वन डे सेलेक्ट करना है, वन डे सेलेक्ट करनी है, पीरियड ट्वेंटी सेलेक्ट करना है, फील्ड क्लोज रखना है, स्टैंडर्ड डेविएशन टू सेलेक्ट करना है, moving average type exponential select करना है। तो आप यहाँ पे ये चीज़ें सिलेक्ट करनी है। नीचे की लाइन आपको सपोर्ट दिखा रही है, यानी कि यहाँ से हम इसे, ये ओवरसोल्ड हो चुका है, तो हम बाई की अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। ऊपरली लाइन हमें रेजिस्टेंस के बारे में बताती है, यानी कि स्टॉक ओवरबोट हो चुका है, तो हम यहाँ से सेलिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। तीसरी बात, किसी भी इंडिकेटर को ए, एक अकेले इस्तेमाल नहीं करना है, हम सिर्फ नुकसान उठाएंगे। हमें तीनों को, बोलिंजर बैंड को और एम ए सी डी को और आर एस आई को, इन तीनों को इस्तेमाल करना है। अगर आप इनके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो वीडियो के वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो वहां से जाके आप तीनों को समझ सकते हैं। तो ये तो आपको इनके बारे में पता चल गया। अब एक चीज़ और डिस्कस करते हैं, अगर बैंड पतला हो जाता है तब क्या होता है। देखो जैसे आप अगर आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे बैंड पतला हो गया, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, या तो ये ऊपर की तरफ जाएगा या फिर नीचे की तरफ, यानी कि ये एक्सप्लोड होगा, यानी कि बहुत तेजी से बड़ा हो जाएगा। तो अब ये ऊपर की तरफ जाएगा या फिर नीचे की तरफ जाएगा, वो हमें कैसे पता चलेगा? वो पता चलेगा एम ए सी डी से और आर एस आई से। यहाँ पे एम ए सी डी हमें क्या दिखा रहा है, सेल का सिग्नल दिखा रहा है, तो यानी कि ये नीचे की तरफ आएगा, तो हम यहाँ से सेलिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं, क्योंकि बैंड पतला हो चला, होता चला गया। जैसे यहाँ पे भी बैंड पतला हो रहा है, तो यहाँ से या तो ऊपर की तरफ जाएगा या नीचे की तरफ। जैसे आपने देखा यहाँ पे बैंड पतला होगा तो यहाँ से ऊपर की तरफ चला गया, यहाँ पे बैंड पतला हो गया था ये नीचे की तरफ आ गया। जरूरी ये नहीं है कि नीचे की ही तरफ आएगा या ऊपर की तरफ जाएगा, वो कौन बताएगा हमें कि ऊपर की तरफ जाने वाला है या फिर नीचे की, मतलब एक्सप्लोजन जो होगा वो किस साइड होगा वो हमें इन दो इंडिकेटर से पता चलेगा। यहाँ पे इसने सेलिंग का सिग्नल दिया तो इसका मतलब नीचे को जाएगा। दूसरा यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग दिखता आ रहा है बार बार, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, मतलब 90 की लाइन को प्रॉपर टच कर रहा है। तो यानी कि ये यहाँ पे ओवर बोट हो चुका है, तो यहाँ से भी सेल का सिग्नल मिल रहा है, एमएसीडी से भी सेल का सिग्नल मिल रहा है, तो इसका मतलब ये नीचे आएगा, तो हम यहाँ से सेलिंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। ठीक इसी प्रकार यहाँ पे समझते हैं, यहाँ पे ऊपर की तरफ चला गया तो यहाँ पे हमें कोई सिग्नल नहीं मिल रहा है, ये ओवरलैप हो रहा है। अगर कोई भी चीज़ ओवरलैप हो रही है तो हम उससे छेड़खानी नहीं करते, हमने थोड़ा इंतजार किया, ये यहाँ तक आया, यहाँ पे हमें बाई का सिग्नल मिल गया। यहाँ पे भी इसने रेड कैंडल बनाई तो बाई का सिग्नल मिल गया, ऊपर की तरफ चलना शुरू हो गई, ऊपर की तरफ चिपकने शुरू हो गई। और यहाँ से भी हमें अगर पीछे देखेंगे तो ये कमजोर दिखा रहा है, यानी कि ये बाइंग अपॉर्चुनिटी दे रहा है। अगर ये, ये नीचे आ रहा है तो यानी कि ये ओवर सोल्ड हो चुका, बाइंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है, तो हमें यहाँ से बाइंग ढूंढना है। तो ठीक इसी प्रकार देख सकते हैं ये यहाँ पे ऊपर चला गया, ये भी ऊपर का सिग्नल दे रहा है, ये भी, तो हम यहाँ से बाइंग, मैंने आपको दोनों ही केस समझा दिए कि बैंड जब पतला होगा वो ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है, पता कैसे करना है। अगर आपकी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो मैं दोबारा से वीडियो बना दूंगा, आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपके इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो वो आप यहाँ पे पूछ सकते हैं। तो इस तरीके से आपको ये प्रॉपर समझ में आएगा, आगा होगा कि बोलिंजर बैंड किस तरीके से काम करता है।